हेलो एवरीवन, मैं आपकी होस्ट अनन्या और आप देख रहे हैं Wonderfullgarden. दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक ऐसा प्लांट शेयर करने वाली हूँ जो कि आप बॉर्डर के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इसे Border Plant भी बोला जाता है और loropetalum भी इस प्लांट का नाम होता है। आप इसे lalsaa के नाम से भी नर्सरी से परचेज़ कर सकते हैं। आज इसकी प्रॉपर केयर आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। देखिए दोस्तों, मैं छोटी सी ही कटिंग लेकर के आई थी गार्डन से, जैसे हम पार्क वगैरह में जाते हैं, ये बॉर्डर पे लगी हुई थी और मैं छोटी सी कटिंग लेकर आई थी। और आज मेरे घर पर इसकी इतने सारे प्लांट्स मैंने रेडी कर लिए। छोटी-छोटी कटिंग्स भी इसकी इतनी आराम से लग जाती हैं और देखने में बहुत ज़्यादा ये प्यारा प्लांट है। इस प्लांट को रखने के बाद दोस्तों मैंने क्या-क्या फेस किया वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, तो वीडियो को अंत तक बने रहें। आइए दोस्तों अपनी वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये है मेरा lalsaa का प्लांट। कलर आप देख ही रहे हैं। इस प्लांट को आप जितना ज़्यादा धूप में रखेंगे उतना ही ज़्यादा इस प्लांट के कलर निकल कर आएंगे। क्योंकि दोस्तों जब मैंने इसको कटिंग से लगाया, और कटिंग जब हम, आप जानते हैं जब हम कटिंग लगाते हैं तो शेडी एरिया में ही रखते हैं। मैंने शेडी एरिया में तो रखा, लेकिन मैं देख रही थी कि धीरे धीरे इनकी जो नीचे की लीफ थी वो ग्रीन होना शुरू हुई और लास्ट में आकर वो ब्राउन होकर के ख़राब हो गई। इसीलिए फिर मैंने इसको उठा करके प्रॉपर तेज़ धूप में रखा। उसके बाद से ही जो मेरा प्लांट है बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रहा है। कलर भी काफ़ी अच्छे से इसके निकल के आ रहे हैं। दोस्तों अगर आप लोगों को ये लगता है कि ये indoor plant है या हम इस प्लांट को थोड़ा शेडी एरिया में रख देते हैं, तो बिल्कुल भी ना रखें, क्योंकि उससे दोस्तों आपके प्लांट को ये प्रॉब्लम होगी, आपका प्लांट का जो कलर है वो थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, लीफ काफ़ी दूरी पे आना शुरू हो जाएंगी और धीरे-धीरे आपका जो प्लांट है उसकी लीफ ब्राउन होना शुरू हो जाएंगी। एक हद तक आपका प्लांट ख़राब हो जाएगा। आप इस प्लांट को जितनी ज़्यादा अच्छी धूप दिखाएंगे आपका प्लांट उतनी ही ज़्यादा तेज़ धूप में अच्छे से सर्वाइव करेगा। और दूसरी बात दोस्तों, इस प्लांट की जो सोइल है हमें बिल्कुल वेल ड्रेन रखनी है। वेल ड्रेन का मतलब है आप उसमें सैंड की मात्रा थोड़ी ज़्यादा रख सकते हैं। और तीसरी बात दोस्तों, मैंने इसमें ये चीज़ महसूस की है कि इस प्लांट को जब हम दो दिन भी अगर विंटर में वाटरिंग ना करते हैं तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन समर में आप इसे पर डे वाटरिंग करें, क्योंकि आप भी जानते हैं समर में बहुत तेज़ गर्मी पड़ती है। समर में तो आप इसे पर डे ही वाटरिंग करें, लेकिन विंटर के समय में आप इसके लिए तीन दिन चार दिन भी छोड़ देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ये आराम से ही सर्वाइव कर जाएगा। ये देखिए दोस्तों, मैंने छोटी-छोटी इनकी कटिंग्स लगाई हुई हैं और काफ़ी अच्छे से इनकी कटिंग लग गई है। दोस्तों जब हम इन्हें बॉर्डर के साइड में लगाते हैं, मतलब ग्रीन प्लांट्स के साथ में अगर बॉर्डर बना करके लगाते हैं तो ये इतनी फास्ट ग्रो करते हैं, लेकिन अगर आप इनकी कटिंग करते रहेंगे तो ये भी एक अच्छी सी शेप में रहेंगे, इनकी डी शेप नहीं होगी और बहुत ज़्यादा ये प्यारे भी लगते हैं।
कितनी बार दोस्तों ऐसा होता है कि हमारे जैसे चंपा के प्लांट हो गए, बुगनबिलिया के प्लांट्स हो गए, उनके नीचे के जो पोट हैं वो लगभग खाली ही रह जाते हैं। तो आप lalsaa plant को भी लगा सकते हैं क्योंकि दोनों की कंडीशन सेम होती है, इनको पानी की कम ज़रूरत होती है। और इससे फ़ायदा ये भी होता है जो दोस्तों जैसे कि हमारा चंपा प्लांट है, अगर एक्स्ट्रा पानी पड़ भी जाता है तो हमारा नीचे जो प्लांट होता है जैसे lalsaa हो गया, तो वो एक्स्ट्रा पानी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं और लगभग हमारे दोनों ही प्लांट बच जाते हैं। अधिकतर दोस्तों मैं इसी तरीके से अपने प्लांट्स लगा करके रखती हूँ। आप भी अपने प्लांट्स को ऐसे ही मैच करके लगा के रखिए तो और भी ज़्यादा आपके प्लांट को बेनिफिट्स होगा, क्योंकि एक पोट में आपके दो प्लांट कवर करेंगे। दोस्तों इनकी लीफ भी काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो जाती है अगर आप इन्हें बहुत अच्छे से खाद वगैरह देते हैं। दोस्तों खाद की बात करें तो आप एक मोटी काउडन दे सकते हैं लिक्विड में करके, या आप नीम खली जो पिसी हुई रहती है आप वो वाली भी लिक्विड में करके दे दीजिए। और एक चम्मच अगर आप इसमें बोन मिल डालना चाहते हैं तो आप वो भी दे सकते हैं। इन प्लांट्स के लिए ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। और अगर आप नीम खली डाल रहे हैं, इससे दोस्तों क्या होगा, अगर रूट्स में थोड़ी बहुत भी अगर फंगस वगैरह लग जाती है तो उससे भी हमारे प्लांट बच जाते हैं। ये देखिए दोस्तों मेरे जो ऊपर की लीफ थी वो सूख गई है, क्योंकि दोस्तों क्या हुआ ना कि प्लांट को मैं पानी नहीं दे पाई, तीन दिन हो गए थे, तो ऊपर की लीफ सूख गई जो कि बिल्कुल ही ड्राई हो गई। लेकिन इस टाइम अभी भी हरी है। मैंने ऊपर से इसको क्रश कर दिया है जितने भी सूखी लीफ थी, और मेरा जो प्लांट है वो धीरे धीरे अब न्यू लीफ निकालना शुरू कर देगा। छोटे छोटे पॉट्स में मैंने इनको लगाया हुआ है, आप भी लगा सकते हैं। बहुत आराम से ये ग्रो करते हैं और हमेशा इनकी कटिंग लगाते रहें। और रेनिंग सीज़न में तो ये और भी ज़्यादा फास्ट ग्रो करते हैं। दोस्तों इन्हें लगाने का आ, असली मज़ा जब होता है जब हम ग्रीन प्लांट के साथ इनको मिक्स करके लगाते हैं, और भी ज़्यादा ये प्यारे और खूबसूरत लगते हैं देखने में। ये काफ़ी कम केयर में चलने वाला प्लांट है। दोस्तों इस प्लांट को मैं तो यही कहूँगी कभी भी इस प्लांट को नर्सरी से आप परचेस ना करें, हो सके तो आपको गार्डन में या आसपास में कहीं ना कहीं मिल जाएगा। अगर आप इसकी एक कटिंग भी लेकर के आते हैं आप उसे में लगा दीजिए। बस पानी का आप खास ख्याल रखें, इस प्लांट को ज़्यादा पानी पसंद नहीं होता। जितना भी हो सके कम से कम आप पानी दें। जितना कम पानी आप इस प्लांट को देंगे उतना ही आपका आपका प्लांट अच्छे से सर्वाइव करेगा। बहुत ज़्यादा हार्डी प्लांट है। अगर आप बिगनर्स हैं और आपको प्लांट के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है तो lalsaa को आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें। छोटी छोटी कटिंग आप इनकी लगाएं और सैंडी सॉइल में लगाएंगे तो दोस्तों आप देखेंगे कि आपकी कटिंग एक भी ख़राब नहीं होगी। बहुत आराम से इनकी कटिंग लग जाती है। मैं एक ही कटिंग लेकर के आई थी और बहुत सारे मैंने इसके प्लांट रेडी कर लिए हैं। आप भी अपने गार्डन में इनके प्लांट्स बनाते रहिए, कटिंग से इनको लगाते रहिए। तो दोस्तों ये थी इसकी प्रॉपर फुल जानकारी। I hope आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय।